दास के रूप राखो। वृंदावनम Shri haridas नाम जल्पन त्यक्त्वा समस्त कर्मा प्रेमाश्रमुंच जनतात भीतो वृक्षस्य मूलासन आश्रयस्य। परमोज्वल चिन्मय महामधुर रसार निर्वध नित्य विहार प्राकट्य करता अखिल माधुर्य एक मूर्ति अनन्य रपति श्री स्वामी हरिदास जी महाराज। प्राण सर्वस्व बांके विहारी विहरन श्री धाम वृंदावन चंजू गुरुजन रसिक जन प्रेमी जन आचार्य जन भक्त जन Shri haridas Shri haridas. आचार्य चरण श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज, आपका उत्सव महामहिम सप्तम आचार्य के रूप में आप श्री टटिया स्थान में विराजे करीब सवा तीन सौ वर्ष पूर्व। श्री ललितकिशोरी देव जी महाराज रहनी रीति जिस कुल में प्रकट हुए उस कुल की गरिमा महिमा माता पिता धन्य है। पुत्रवती जुवती जग सोई रघुवर भगत जासुत होई। वो परिवार, वो माता पिता जिनके यहाँ रसिक जन प्रकट हुए हों, प्रकट हुए हों, भक्त प्रकटे हुए हैं, वो ग्राम भी धन्य है। जननी कृतार्था वसुंधरा पुण्यवती चते। पूर्व जो है आपने श्रवण किया होगा कई बार श्री ललितकिशोरी देव जी महाराज का चरित्र यूट्यूब के माध्यम से। श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज बचपन काल से ही कैसे उज्जवल संस्कार, भक्ति भाव संपन्न कुल, माता पिता और स्वयं के ऐसे दिव्य संस्कार महाराज श्री के, क्योंकि साक्षात स्वामी जी महाराज तो थे।
आचार्यजन पता नहीं कौन से कुल को पवित्र करते हैं, एकमात्र जनों के कल्याण के लिए अवतरित होते हैं। हतकांता नामक ग्राम में चंबल नदी के किनारे मध्य प्रदेश में, पूर्व नाम महाराज का गंगा राम था। दर्शनों की इच्छा भई जगन्नाथ जी की, वहां से चल पड़े। जगन्नाथ जी को भी चिंता हुई उनके दर्शनों की, बड़े समूह के साथ, बहुत समूह। जगन्नाथ जी स्वयं प्रतीक्षा कर रहे हैं इतने दर्शन के लिए, ये है प्रेम। जगन्नाथ जी ने कहा, मेरा एक परम भक्त मेरे दर्शन के लिए लालायत भक्त समूह के साथ आ रहा है, उनको सादर लिवा के लाओ। और वहां आ चुके हैं। हरि एक एक अपने भक्त की वार्ता को, एक एक क्रिया को जानते हैं। एक दृष्टि संपूर्ण चराचर पे और एक दृष्टि अपने भक्त पर रहती है। महाराज इतना भी जानते हैं, ठाकुर इतनी भी ज्ञान ठाकुर जी को जो है हर तरीके से कि कितने भाव से नाम जाप किया है, कितना किया है, कहाँ बैठ के किया है, ये सब हमारे इष्ट को एक एक सूत्रों का। अब नाम जाप के साथ साथ मन कहां कहां बैठा हुआ है, कहां कहां गया है, कितना एकाग्र में हुए और कितनी एकाग्रता में माला भई है और कितनी जो है बहिरंग वृत्ति में भई है, ये सब। लेकिन ये नाम ऐसा महा अमृत है, जैसे भी हो भाव कुभाव नख आलस हो, नाम जपत मंगल दिस दशा। प्रत्येक हमारी चेष्टा को प्रभु जानते हैं, एक एक इंद्रिय की चेष्टा को जानते हैं, उनसे कुछ भी हम नहीं छिपा सकते। हे प्यारे, हम तो कुछ लायक नहीं हैं, प्रार्थना करना चाहिए, अपनों कर काहे बोराओ। अब हमको गुरुओं के माध्यम से आपने अपना बना ही लिया है, तो अब हमको आप मत भटकाओ, हमारे मन को आप ही पकड़ो, अपने चरणों में लगाओ। ये प्रार्थना, प्रयासरत और प्रार्थना, नाम जप, दीन भाव, अनन्य भाव आदि।
श्री गंगाराम जी सहज भाव से, अनुराग भाव के साथ, उधर ठाकुर को इच्छा है कि मेरे प्रभु के दर्शन हो, इधर हाँ मेरे भक्त के दर्शन हो, इधर भक्त को इच्छा है मेरे प्रभु के दर्शन हो। पहुंच गए, भक्त भी दर्शन कर रहे हैं, ठाकुर भी दर्शन कर रहे हैं। ये था माम प्रपद्यन्ते तांस तदैव भजाम्यहम्। अंधेरा नहीं है, इष्ट की भक्ति में अंधेरा नहीं है। चाहे अनुभूति नहीं हुई है, लेकिन तुम चल रहे हो ना उस रास्ते पे, सब कुछ होगा, घबराओ मत, सब कुछ होगा। नाम जाप करो तो सही। बड़े कहते हैं पापों को खत्म तो होने दो। नाम की कृपा से पहले संचित पाप हैं, संचित कर्म हैं, वो जो नाम में मन भी नहीं लगने देते हैं, फिर भी जबरदस्ती नाम मन लगे या नहीं लगे जाप करो, फिर नाम की कृपा से वो संचित कर्म, पाप कर्म, उनका ढेर का ढेर है, वो भस्म होगा। वो भस्म होगा, जैसे जैसे वो भस्म होगी ढेरी, वो भी नाम की कृपा से होगी, वैसे वैसे तुम्हारा मन दृढ़ता में लगने लगेगा और अनुभूति भी प्रारंभ हो जाएंगी। कि बहुत दिन लगेंगे जी, नहीं चिंता मत करो। ना जाने हरि कहा रुचि माने, काऊ सो श्रम करवा में बहुत ही, काऊ की बात सहज ही बाने। satsang की कृपा से तुम्हारी अनन्य भाव, दृढ़ता और दीनता, इस रहनी से प्रभु पता नहीं कब रीझ जाएं। एक प्रसंग आप लोग सुनते रहते हैं, दिव्य महापुरुष थे, उनके दर्शनों की जिज्ञासा एक कर्मकांडी साधारण उपासक को हुई। उनके अनुगत जनों से बोले, मुझे महाराज श्री के दर्शन, आचार्य श्री के दर्शन हो जाएं, साक्षात हरि स्वरूप हैं। कि हाँ, हम उनकी आज्ञा लेके आते हैं। आज्ञा लेने के लिए गए उनके अनुचर, उनके अनुगत। उन्होंने कहा, हाँ वो तो कर्मकांड में और अनेक सामान्य क्रिया में संसार में रहते हैं, उनको तो बहुत जन्म लगेंगे, अभी दसों हजार जन्म लगेंगे, तब जाके बाद में कोई दर्शन की बात, अभी कोई मतलब ही नहीं।
अभी नहीं उनको दर्शन। ठीक है, वापस आए कि महाराज श्री आपको दर्शन अभी का चल रहे, दस हजार जन्म के बाद कोई बात बनेगी, अभी तो तुम लिप्त हो कर्म में, नाना प्रकार के संसार के व्यसनों में लिप्त हो, कि दस हजार जन्म के बाद प्रभु ने अपने मुख से कहा है। कहा प्रभु ने कहा है कि वो हाँ वो फलाने उनका नाम है, ठीक है, उनको अभी दर्शन नहीं, दस हजार जन्म के बाद। अब तो उसको रोना आ गया कि प्रभु ने मुझे याद कर लिया और दस हजार जन्म के बाद मुझे दर्शन हो जाएंगे। मुझे उम्मीद नहीं थी कि दस हजार जन्म के बाद और मुझे दर्शन हो जाएंगे। ओहो, वो तो रोने लगा, प्रेम में पागल हो गया, नाचने लगा आनंद से, झूम झूम के, जय हो कृपालु हरि। जन असंख्य जन्म गिनती नहीं कर सकते हैं, उतने जन्म हमारे हो चुके हैं, लेकिन अब तो नजदीक आ गए हम। प्रभु ने कह दिया दस हजार बार जन्म होगा, उसके बाद अब प्रभु की बात टल नहीं सकती है। जय हो प्रभु बड़े कृपालु। यह है धैर्य, यह धैर्य, बड़े कृपालु हो। अब तो सहज भाव से हृदय में प्रेम का प्राकट्य हुआ, दीनता उमड़ी, जितने कर्म थे, जितना अहम भाव था, वो नाश को प्राप्त हो गया। जब प्रेम प्रकट होता है इष्ट के प्रति अनुराग, और अपनी क्रियाओं का अहम भाव होता है वो ध्वस्त होता है, तो प्रभु फिर दूर कहाँ है। जब समझे तब निकट है, बिन समझे हैं दूर। स्वयं कहने लगे जल्दी से जल्दी उसको मेरे पास लाओ। महान पुरुषों का कहना है स्वयं ही भगवान आगे उसको गले से लगा लिया। बोलो बिहारी जी महाराज, कहाँ दस हजार जन्म और दस मिनट भी नहीं हुए, ना जाने हरि कहा रुचि माने। अगर इस जीव के ले कर्म जन्म के लेखा पे जाएं तो इसको ठाकुर कभी अपना ही नहीं सकते हैं। ये तो जाने कौन सी बात पे दयानिध रीझ जाते हैं, पता जन कौन से अनन्य भाव पर रीझ जाएं, कौन सी बात पर रीझ जाएं। एक बड़े एक महंत जी थे, और महंत जी थोड़ा सा किसी कारण से जो अलग तरह के पथ को उन्होंने स्वीकार कर लिया। एक बताते थे संत महापुरुष, एक महिला सेवा करती थी, कैसे कैसे महिला से कोई संबंध बन गया, सभी शिष्यगणों ने उनको त्याग दिया।
करे ये तो हमारे गुरुजी तो और तरह के हो गए। बोले गुरुदेव इस संस्था को छोड़ दो या इस महिला को छोड़ दो। गुरुजी बोले इसने यहाँ की शरण ली है, नहीं कैसे अपने आप जाए तो जाओ, कैसे रीति है, बड़ी इनकी लीला है, जाए तो जाओ, मैं कैसे कि नहीं तो फिर तुम नहीं छोड़े तो तुम इनके संग चले जाओ, नहीं तो उनको हटाओ, ऐसे कुछ बात आई। आखिरकार संस्था से निष्कासित होना पड़ा और उस, उसके साथ ही चले गए। ऐसा संत महापुरुष प्रसंग सुनाते रहे। तो वहां तो रीति बदल गई, गृहस्थी बन गए गुरुजी तो बालक बच्चे जैसे होते हैं, सारा ठाट बन गया अलग तरह का। भजन ध्यान में जो पहले होता था वो भजन ध्यान भी क्यों अलग तरीके के मार्ग हो गया। लेकिन एक कार्य नहीं भूला, एक सेवा जो गुरुओं ने दिया कि बेटा बैठ के प्रेम से तिलक स्वरूप लगाया करो, तिलक स्वरूप लगा के फिर भजन ध्यान किया करो, बताया जितना आसन से। तो वो भजन ध्यान के लिए तो टाइम गोरख धंधे में चला गया, लेकिन तिलक स्वरूप लगाना वो टाइम उन्होंने पकड़ के रखा। पांच मिनट में लग जाता है, दस मिनट में, दो मिनट में, जैसा भी होता है, जन प्रेम से भाव से जो भी थोड़ा नाम जाप के और तिलक स्वरूप प्रेम से, ऐसे दैनिक जो दिनचर्या थी बहुत घंटे भजन करने की, वो तो सब चली गई, लेकिन इतना रह गया, वो बराबर जीवन पर्यंत निभाया। जब उनका शरीर छूटा तो एक सिद्ध महापुरुष ने देखा कि अरे फलाने फलाने महंत जी जो भ्रष्ट हो गए थे विरक्त पथ से, वो तो भगवान के धाम को जा रहे हैं विमान में बैठ के। लोगों की सोच है वो तो नरक में जाएंगे। अब वो सिद्ध महापुरुष थे, उन्होंने ठाकुर से पूछा, हे ठाकुर, बड़ी बड़ी इंद्रिय जीत होके आपकी साधना उपासना करते हैं, फिर भी आप प्राप्त नहीं होते हो। लेकिन एक व्यभिचारी पुरुष को जिन्होंने अपने पथ को छोड़ दिया, पथ भ्रष्ट हो गए, और वो जो है तुम्हारे धाम को गए। भगवान हंसे कि हाँ, सबकी दृष्टि में वो बिल्कुल बेकार हो गए, लेकिन मेरी दृष्टि में वो बेकार नहीं हुए। कैसे? कि गुरुओं के बताए हुए एक नेम को मरते दम तक नहीं छोड़ा। जिस दिन प्राण छूटे उस दिन भी तिलक स्वरूप लगाया है, और चार नाम, हजार नाम की जगह पर चार नाम जाप किए हैं। हे प्यारे, और यूं भी प्रार्थना भी करिए, मैं तो बिल्कुल भ्रष्ट हूं, मैं तो आपके लायक हूं नहीं, पर आप जानो मेरे बारे में। प्रार्थना भी करी है और तिलक स्वरूप भी लगाया है, और अहम भाव जो था साधना का, उपासना का, वो ध्वस्त हो गया है, कोई नहीं रहा। और जो दिनचर्या थी बिल्कुल बेकार ही हो गई थी। मैं रिझाऊं गुरुओं के बताए हुए नियमों में से एक नियम को जीवन पर्यंत तिलक स्वरूप लगाने को निभाया था, इसलिए मैं इसी पर रिझ गया और वो मेरे धाम को गए। ना जाने हरि कहा रुचि माने, काऊ सुश्रम करवा में बहुत ही, काऊ की बात सहज ही बाने। पता नहीं प्रभु कौन सी बात पर रीझ जाते हैं, दयानिध जाने कौन सी बात है। अपने तरफ से साधक को कभी भी ढील नहीं करनी चाहिए, कभी भी ढील नहीं करनी। ये मनुष्य जन्म ढील के लिए, संसार के सुख भोगों में डूबने के लिए नहीं है, ये अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना है, पैरों पर कुल्हाड़ी मारना है। हुआ क्या अब इसमें पलट यह है, हुआ ये, उनका तो कल्याण हो गया, लेकिन उनके अनुगत जो शिष्य परकर था, शिष्य समूह था, जिनके वो आदर्श थे, जिनके आदर्श थे, उनके हृदय कमल में अपने गुरुजी के प्रति दोष भाव हो गया, तो उनकी तो दुर्दशा हो गई। आदर्श जीवन होना इसलिए बहुत आवश्यक है। अपना कल्याण ही नहीं, सबका कल्याण कब होता है? जब आदर्श जीवन होता है। सबकी दृष्टि में हाँ, हमारे गुरुदेव ये फलाने संत बहुत अच्छे हैं, समूह अंदर ते तो अच्छे हैं, लेकिन बाहर भी अच्छा जीवन।
आदर्श जीवन। लेकिन प्रभु की लीला है, प्रभु की इच्छा है। तो श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज हृदय से अनुरागी भावी और ऊपर से भी आदर्श श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज, सबके पूज्य स्वरूप, भगवान भी उनके दर्शन के लिए लालायत जगन्नाथ जी, और स्वयं भी भगवान के दर्शन के लिए लालायत। भगवान बोले एक दिन कि हे ललित किशोरी, गंगाराम था नाम, हे गंगाराम, तुम्हारे दर्शन से मुझे बड़ा आनंद प्राप्त होता है। भगवान को भक्तों के दर्शन से बड़ा सुख मिलता है, जैसे भक्त को ऐसे भगवान को भी। लेकिन तुम वृंदावन की निधि हो, ऐसा कह के, इसलिए वृंदावन जी के लिए समस्त धामों के मुकुटमणि, जहाँ बिहारी विहरण अखंड बिहार परायण रहते हैं, ऐसे श्री धाम वृंदावन में तुम पदार्पण करिए, भगवान की आज्ञा। ठीक है, आपकी जैसी आज्ञा। अब घर वापसी नहीं, घर से दर्शन करने के लिए आए कि अब घर वापस आ जाएंगे दर्शन करके, अब वापसी नहीं, भगवान का वृंदावन जाओ। वृंदावन आओ। रास्ते में जब आ रहे तो एक कथा प्रसंग चल रहा कहीं, नाभाजी की भक्तमाल जी, यानी भक्तमाल जी का प्रसंग चल रहा, उसमें छप्पे व्यास जो भी बैठे थे वृंदावन के ही व्यास थे कोई, अधिकांश देखा जाता है ब्रजमंडल के वृंदावन के व्यास जाता जाता या अयोध्या जी के जैसे जैसे जाता जाता व्यास इनके संपर्क के होते हैं। तो कोई वृंदावन जो ब्रज के ही व्यास थे, बड़े प्रेम से भाव से सब यहाँ के मर्म को भी जानते थे, कथा कह रहे। रास्ते में बहुतों ने उनकी दिव्यता को, उनके दर्शन करके, दर्शन के आकर्षण से प्रभावित होके बहुतों ने अपने अपने मत में मिलाने के लिए, अपने मठों में विशेष उनको पद देने के लिए और प्रलोभन दिया। लेकिन कहीं भी किसी भी प्रलोभन से नहीं, मुझे तो वृंदावन धाम के लिए आज्ञा, वृंदावन जा रहा हूँ, मुझे कहीं कुछ नहीं, क्योंकि वो रूप रंग सब दिख जाता है, ये कैसे क्या व्यक्ति हैं, ज्ञान से, मान से, ध्यान से, रूप से, स्वरूप से। वो सबने कहा लेकिन कहीं नहीं, नहीं मुझे वृंदावन धाम जाना है और कहीं नहीं, कहीं नहीं, रोक खाए। कथा वार्ता प्रसंग सुना, प्रसंग सुन के उसमें जब प्रसंग आया स्वामी जी महाराज का वृंदावन धाम का, जुगल नाम सोने जपत नित कुंज बिहारी, अवलोकत रह केल सखी सुख के अधिकारी। गान कला गंधर्व श्याम श्यामा को तोसे, उत्तम भोग लगाए मोर मरकट तिम पोसे। नृपति द्वार ठाड़े रहे दर्शन आशा जासु की, आस धीर उद्योत कर रसिक छाप श्री हरिदास की। ये नाभाजी ने भक्तमाल जी में वर्णन किया। ये छप्पे जब सुना और बोले कि स्वामी हरिदास जी महाराज, जिन्होंने बांके बिहारी जी महाराज जो समस्त ठाकुरों के ठाकुर हैं उनको प्रकट किया, निधवन राज्य में विराजते थे, साक्षात गान कला में गंधर्व भी उनके अंश मात्र थे, प्रिया प्रीतम को रिझाने के लिए गायन करते थे और उनके लाडले ठाकुर के चरणों से बारह मोहर निकलती थीं और बारह मोहरों को रोजाना के रोजाना स्वामी जी महाराज संत सेवा और जलचर थलचर नवचर सबको प्रसाद वितरित कर देते थे। और राजा महाराजाओं की भीड़ स्वामी जी के दर्शन करने के लिए लगी रहती थी, लेकिन स्वामी जी महाराज उन्हीं को दर्शन देते थे जिनके हृदय में भावना भक्ति है। किसी तरीके का स्वामी जी महाराज को लोभ प्रलोभन नहीं था। एकमात्र बिहारी बिहारी कुंज बिहारी एक आस और सकल तज दुरास, समस्त दुराशाओं का त्याग करते हुए कुंज बिहारी की आशा। ऐसे स्वामी हरिदास जी महाराज सबके मूल और सबके आधार स्वरूप। तो ये प्रसंग श्रवण किया, श्रवण किया। जब कथा पूरी भई, बड़े प्रेम से सुना, और भी प्रसंग हुआ, प्रेम से सुना। जब ये स्वामी जी का चरित्र वर्णन हुआ और ये प्रसंग ये छप्पे सुना, कथा का विराम होते ही और व्यास जी के पास गए, प्रणाम किया, हे व्यास जी, लगता है आप वृंदावन धाम के हैं, स्वामी जी की परंपरा के संबंध में अवश्य जानते होंगे।
क्योंकि आपने जो बोला है जिस तरीके से समझ गए तो और भी गहराई जानते होंगे आप। इस समय वर्तमान में, ये तो स्वामी जी महाराज की आपने चरित्रावली सुनाई, लेकिन वर्तमान में उस कुल में, उस परंपरा में कौन विराजमान है, मुझे आप कृपा करके बताओ कि उस परंपरा में, स्वामी जी की परंपरा में वर्तमान में छठवें आचार्य श्री स्वामी रसिक देव जी महाराज, जिन्होंने श्री रसिक बिहारी जी को प्रकट किया। प्रकट तो श्री ललितवाहन देवाचार्य जी महाराज ने किया था श्री निधवनराज जी में, लेकिन वो जो है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, जिन कहाँ कहाँ जो ठाकुर गए और फिर वहाँ से जब रसिक देव जी महाराज प्रकट गए तो इनकी सेवा में रहने के लिए और वृंदावन धाम में आने के लिए पुनः रसिक बिहारी ठाकुर लालायत हुए, आतुर हो गए और रसिक देव जी के कारण से वो पुनः वृंदावन, क्यों वृंदावन के ठाकुर ठाकुर भी बिना वृंदावन के रहना नहीं चाहते हैं, पाद में एकम गच्छति, एक पग भी बाहर रहना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे रसिक देव जी महाराज, उनके रसिक देव जी महाराज इस समय विराजमान हैं, जिनके ठाकुर रसिक बिहारी जी हैं। आज आज प्रसंग सुनाया तो बड़े प्रसन्न भाई, बहुत प्रसन्न। और भी बता दिया इस तरीके से स्थान है, वहाँ है, ऐसे निधवन राज जी हैं। सहज ठीक है, प्रणाम किया, चल पड़े वहां से, चल पड़े सीधे और जो है रसिक बिहारी में आए। महाराज श्री को दंडवत करी, प्रणाम करी। रसिक देव जी महाराज बोले, जगन्नाथ जी की आज्ञा से आयो? जय जय। नित्य सिद्ध महापुरुष थे। भक्तमाल की कथा सुन के एकदम प्रभाव, जय जय। हाँ महाराज, अब क्या चाहते हो कि मेरे हृदय में जो बात है वो भी आप जानते हो। रसिक देव जी यानी गंगाराम जी, जब तक तो गंगाराम नाम था, मेरे हृदय में ने फिर भी बोलो तो सही कि आप मुझे अपना दास बना लीजिए, दीक्षा प्रदान कीजिए, शिष्यता प्रदान करो मुझे।
अच्छा हाँ। जब अनुगत अधिकारी जो पाते हैं, आरत अधिकारी जो पावे, गूढ़ तत्व न साधु दुरामे। संत रसिक महान पुरुष गूढ़ से गूढ़ तत्व को भी नहीं छिपाते हैं, अगर कोई अधिकारी हो तो। अनाधिकारी को नहीं बताना चाहिए। वस्तु का ह्रास होता है। अगर अनाधिकारी को बूंदक रस पायो, कहूँ राखो भुस में शान, भुस में रस पैयत नहीं, कोट मरो पच्छान। बूंद भर रस मिला, उसको भुस में मिला दिया तो भुस में शहद की बूंद फिर ढूंढे को मिलेगी नहीं, भुस में मिल जाएगी। ऐसे ही बहुत सावधानी बरतनी चाहिए रस पक्ष में, उसको अमनिया हृदय में रखे। बिहारी बिहारन का उज्जवल महा उज्जवल रस है, प्रेम है। कहीं किसी विषय में लिप्त लोगों को एकमात्र न अनन्य भाव से भजन करते हैं, न चिंतन करते हैं, स्वामी जी का आश्रय है, उनके सामने कभी कोई चर्चा नहीं करनी चाहिए। अपने हृदय का धन है, कहीं से मिल जाए ऐसी कोई चर्चा हृदय में बैठा ले, इसको सामान्य चर्चा न समझ ले। पहली बात तो मिलती नहीं है, मिल जाए तो हृदय में बसा ले। एक जैसे महाकीमती वस्तु एक गरीब को बहुत महाकीमती मिल जाए, ऐसे उसको संच के रखे। तो श्री स्वामी ऋषिकदेव जी महाराज ने दीक्षा प्रदान की और प्रसंग सुना रहे थे कुछ, कोई मंत्र दिया पहले ब्रज का मिश्रित ऐसे करके, और कुछ प्रसंग सुना रहे थे। बोले महाराज ये तो मैंने कृपानाथ सब पहले सुना है, मुझे तो स्वामी जी की बात बताओ, स्वामी जी की बात बताओ। रसिकदेव जी महाराज बोले स्वामी जी की बात, स्वामी जी का धर्म और ये सब एक ही बात है, ब्रज का और ये कि दयालु मैं आपका नया नया शिष्य हूँ, माफ करना। स्वामी जी की बात और, और ब्रज की बात या और किसी उपासना की बात मेल खा जाए ऐसा असंभव नहीं है, नहीं मिलती है दयालु, मुझे माफ करना, मुझे आप बहकाओ मत। जब ऐसी तर्क वितर्क गुरु चेला में देखी, तुरंत ही तुरंत एक बड़े शिष्य जो है पास में बैठे थे, अरे गुरुओं से ऐसे तर्क करते हो, तुरंत चेला बने हो, हम तो आज तक तर्क नहीं करते हैं, जैसे महाराज समझा वैसे ही। गुरुजी ने तो बंद ही कर दिया था अनाधिकारी देख के। स्वामी जी के देश की कोई चर्चा विशेष बताना जो महीन बंद कर दिया, कोई अनाधिकारी है, सबको एक करके मानते, एक करके मानो तुम स्वामी जी के देश के, ऐसे कर। तो जब बड़े गुरु भाई ने डांट फटकार लगाई तो कुछ नहीं बोले, ठीक है। अश्रुपात करते हुए वहां से उठ गए और उठ के चल पड़े गुरु जी को प्रणाम करके निधवन जी की तरफ। श्री सुखदेव जी महाराज ने कहा कि ये देखना, इनके संग पीछे एक चेला कुशल शिष्य भेजे, ये देखना ये कहाँ जाते और क्या करते हैं। गए, देखा जी अपने आप पहली बार आए, आए यहाँ, लेकिन जाते कहाँ हैं, किसी से पूछते हैं कि नहीं पूछते हैं, कहाँ जाते हैं क्या जाते हैं, क्यों गुरुजी भी जान रहे हैं इस बात को, क्या निधि है। अब देखा तो वो सीधे निधवन जी में पहुंचे, बिना ही परिचय के, बिना ही किसी को पूछे, और निधवन जी में जाके लताओं से लिपट लिपट के और रज में लोट पोट सहज भाव से, ये रजरानी साक्षात प्रिया प्रीतम का कृपा चूर्ण है, उनकी कृपा का चूर्ण है। इसको मस्तक पे, हृदय पे, अंग में अनंत अशुभ संस्कारों का नाश और प्रिया प्रेम के, प्रिया प्रीतम के प्रेम का प्राकट हृदय में होता है इस रजरानी की कृपा से। तो लौटे लताओं से। स्वामी बिहारी जी महाराज कहते हैं, प्रेम पदार्थ दूर है बिन से ही रजरूप। अगर प्रेम लेना है प्रिया प्रीतम का तो रज और लता इनका सेवन करो। और एक चौबोला और बोल रहे थे अश्रुपात करते हुए, हम में कुंज कुंज में हम हैं, कुंज विहारी सोई मम हैं, अब काहू की रही न गम है, ललित किशोरी रस में सम है। हम में कुंज कुंज में हम हैं और कुंज विहारी सोई मम है। जो कुंज विहारी है सोई हम है। ये चौबोला बड़ा मर्म युक्त है। और ये चौबोला जब सुना, लिख लिया शिष्य ने, और गुरुजी को जाके, महाराज देखो ये चौबोला बोल रहे हैं बार बार, और रज में लौटते हैं, अस्त्रपात करते हैं, और लेवा के लाओ, जाओ लेवा के लाओ, जल्दी लाओ।
समझ गई कि ये तो धन्या की जननी जाने ये जायो है, हमारे और रहस्य रस रतन हमारे और मंजूसा बाणी की बकाई तक खोलवे को आयो है। जो हमारे हृदय मंडल में जो रस रहस्य का जो मंजूसा छिपा हुआ, हमने जो विराम कर दिया था, अब किसी को नहीं बताना, ये महामहिम अति गूढ़ाति गूढ़ स्वामी जी का देश, ये सबके लायक नहीं है। तो उसको खोलने के स्वामी जी से सहन नहीं हुआ, स्वामी जी महाराज ही आए हैं। समझ लिया, धन्य या की जननी, इनके लिए जननी के लिए धन्य बुलाया। और जो Shri haridas नाम मिश्रित जुगल मंत्र पुनः दिया, पुनः मंत्र दिया दोबारा, जिसमें Shri haridas नाम है। Shri haridas नाम अंकित नहीं तो काट मोहर टकसाल, जिस मंत्र में Shri haridas नाम नहीं है संग और युगल का नाम है, स्वामी जी के देश में वो मंत्र जाप नहीं किया जाता है। बात यह है, स्वामी जी का नाम है, केवल स्वामी जी का नाम जाप कर सकते हैं, लेकिन केवल और केवल युगल का नाम जाप नहीं कर सकते हैं। ये टेक है। यहां कोई कहे कि हाँ स्वामी जी का कर सकते हो, युगल का नहीं करना मत करो, लेकिन ये नहीं कि युगल का करते रहें और स्वामी जी का नहीं, तो युगल तुमको स्वीकार नहीं करेंगे। क्या स्वतंत्र कह रहे हैं? स्वतंत्र नहीं। जुगल नाम निस दिन रटे, किसी जी महाराज की वाणी, सेवत नित्य विहार, नित्य विहार की आशा है और युगल नाम हर निजाप कर रहे हैं, लेकिन Shri haridas नाम अंकित नहीं तो काट मोर टकसाल, स्वामी जी का नाम उसमें नहीं है तो वो जैसे बादशाही मोहर के बिना बादशाह के द्वारा हुक्माया हुआ फरमाया हुआ हुक्म भी निरस्त हो जाता है। बादशाही मोहर चाहिए उसके लिए, तब वो मान्य होता है। उसी प्रकार Shri haridas नाम की मोहर नहीं है, चाहे भगवान के नाम ही है वो, वो मंत्र भगवान के नाम से भरपूर है, लेकिन उसमें Shri haridas नाम नहीं है, तो वो मंत्र स्वामी जी की परंपरा में मान्य नहीं है। बोलो बिहारी जी महाराज, काट मोहर टकसाल।
तो ऐसे श्री ललितकिशोरी देव जी महाराज का अल्प रूप में आपने चरित्र श्रवण किया। बड़ा बृहद चरित्र है, पूर्व आपने सुना हुआ कई बार, लेकिन आज उत्सव पूर्ण हुआ है। परसों विशेष थाई, कल भी समाज संत सेवा, आज भी जो भी अल्प रूप में बिहारी जी महाराज की कृपा से आज दोनों समय समाज और संतन की कृपा, बिहारी बिहारिन की ये कृपा, तो ये उत्सव में उत्साह लेना, उत्साह में आनंदित होना और सम्मिलित होना किसी भी तरीके से, ये बड़ी कृपा होती है, बहुत कृपा होती है। प्रेम की पताका दिन रात फहरात जाकी बाजत निशान मुद वृंदावन धाम है। एक जो है अंतिम बधाई है, अभी अभी गायन किया था। प्रेम की पताका दिन रात फहरात जाकी, कौन की? ललित किशोरी देव जी महाराज की। बाजत निशान मुद वृंदावन धाम है। श्यामा श्याम आखिन में कैसा आवेश, हृदय में आंखों में बिहारी बिहारिन बसे हुए हैं। नाम जस लाखन में, भाषण में जात बलिहारी जन ग्राम है। जन समूह, ग्राम का समूह, सब के सब बलिहारी है। जय हो श्री ललितकिशोरी देव जी महाराज की, ऐसे जय जयकार बोलती हुई चली जाती थी श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज। परम प्रचंड तेज मार तंड ते अति, अनगिनत लोग महाराज के दर्शन के लिए आते थे। परम प्रचंड तेज मारतंड होते अति, शीतल शशि के सम शोभा विराम है। वृंदावन धाम में आनंद पूर्वक दर्शन करते, महाराज की कृपा प्राप्त करते लोग बाहर से आके। परम प्रचंड तेज मारतंड होते अति, परम प्रचंड तेज मारतंड ने सूर्य से भी ज्यादा, अति शीतल शशि के और शीतल चंद्रमा से भी ज्यादा शोभा अभिराम है, शोभा की राशि है। स्वामी हरिदास जू के द्वितीय अनूप रूप, ललित किशोरी नहीं ललित ललाम है। ललित किशोरी कहनो ललित ललाम। अपने स्वामी जी की परंपरा में श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज का स्वामी जी का द्वितीय स्वरूप माना जाता है। यह स्वीकार किया जाता है स्वामी जी महाराज ही दोबारा आए थे।
ऐसा स्वीकार किया जाता है। तो ऐसे श्री स्वामी ललित किशोरी देव जी महाराज का अल्प चरित्र आप लोगों ने श्रवण किया प्रेम से, भाव से, क्योंकि हरि कृपा तब होती है जब आचार्यों की, गुरुओं की कृपा हृदय में हम धारण करेंगे, तब होती है। क्रम है ये, कायदा है ये। तो उत्सवों के माध्यम से आचार्यजन हम सब दासों पर बड़ी कृपा करते हैं। ये इनके इन प्रकारेण ये संसार के बेचारे, संसार के आवरण से भ्रमित जीव उत्सवों के माध्यम से कोई तन से, कोई मन से, कोई धन से कैसे ही सम्मिलित होते हैं और अपना कल्याण कर लेते हैं। इस बहाने से आचार्यों ने पुरानी प्रणाली को जो है ये बनाया है, पुरानी प्रणाली आचार्यों ने बनाई है श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज ने, और जो है उत्सव प्रारंभ किए थे। श्री स्वामी ललितकिशोरी देव जी महाराज की जय। आज भी वर्तमान में भी बड़े बड़े दिव्य महापुरुष सभी गद्दियों पर विराजमान हैं, सबके द्वारा वंदित, आदरणीय, प्रशंसनीय। चाहे गोरीलाल जी की गद्दी है, चाहे टटिया स्थान की गद्दी है, चाहे रसिक बिहारी की गद्दी है, और भी जहाँ तहाँ सभी जो है। लेकिन बात यह है, हमारा हृदय और हमारे हृदय में जिज्ञासा वस्तु के प्रति होगी तभी इन संत महापुरुषों का सानिध्य प्राप्त होता है। जब तक जिज्ञासा नहीं होती है, जब तक स्वामी जी के धर्म और मर्म को जानने की जिज्ञासा हृदय में जागृत नहीं होती है, और ये भी satsang के द्वारा होती है, तभी आगे बढ़ा जाता है। इसलिए अपना कल्याण करो, बड़ों के चरणों में आश्रय बना के, और निरंतर Shri haridas नाम सभी satsang का सार, उत्सवों का सार, ध्यान का सार, सब का सार स्वामी जी के चरणों में मन हो जाए, नाम जाप में मन लग जाए। करता मन करता सही, करता Shri haridas, करता सुख इन सो लहें महाप्रेम सुखरास। सकल समझ को सार सार है वेद को, श्रीपति को है सार सार ब्रह्म भेद को, राम कृष्ण को सार सार है रास को, और सब सारन को सार भजो हरिदास को। Shri haridas, Shri haridas.